नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA में AMIT BHOBHIA. दोस्तों, आज हम बात करेंगे तिल की खेती के बारे में। तिल की खेती इतनी अच्छी है कि सरकार भी इसे लगभग 7,830 रुपए के एमएसपी पे खरीदती है। वैसे आपको बता दूं कि इसका रेट बाजार में 10,000 से प्लस रहता है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि तिल की फसल में आप अच्छा खासा मुनाफा भी कमा सकते हैं और बहुत ही हल्की जमीन अगर आपके पास है, बहुत कम पानी है, तो भी आप इसकी उत्तम खेती कर सकते हैं। तो तिल की खेती कैसे की जाती है अभी हम इस वीडियो में जानेंगे। जल्दी से जल्दी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, ऑल के ऊपर क्लिक कर लें और उसी के साथ साथ मुझे इंस्टाग्राम पर जाकर फॉलो कर लें। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दें कि तिल जो है वो व्हाइट भी होते हैं, ब्लैक भी होते हैं, ब्राउन भी होते हैं और गोल्डन भी होते हैं। किसी भी तिल की बुआई कर लीजिए, सबकी बुआई का तरीका एक जैसा होता है। आपको क्या करना है, सबसे पहले हल से खेत को जोतना है। उसके बाद में प्रति एकड़ के हिसाब से 25 kilo DAP, 30 kilo nitrogen, 30 kilo phosphate और 10 किलो सल्फर उस खेत के अंदर डाल देना है। और उसके बाद में रोटावेटर से सारी मिट्टी को मिला देना है, थोड़ा मिट्टी को भुरभुरा कर लेना है। इसके बाद में आपको बुआई करनी है। बुआई से पहले आपको किस्मों का चयन करना है। Type 4, type 12, type 13, type 78, Shekhar, Ankur, Pragati, Taruna, कई प्रकार की वैरायटियां हैं। इनमें से कोई भी वैरायटी आप चूज कर लीजिए। और आज के टाइम में तो हाइब्रिड कई वैरायटियां और भी आ गई हैं, लेकिन आपके एरिया में जो अच्छी वैरायटी उपलब्ध हो, अच्छी कंपनी की हो, वो आपको लेनी है। उसे क्या करना है, उसे आपको ट्रीट करना है। सीड जो है वो ट्रीट कर लीजिएगा। अगर आप 2 ग्राम थीरम लेंगे तो एक लीटर, जो एक किलो सीड जो है वो ट्रीट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, प्रति एकड़ 400 से 500 ग्राम मैक्सिमम सीड डालना है और बुआई कर देनी है। बिजाई करनी कैसे है, बिजाई का तरीका है लाइन से लाइन की दूरी 60 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 15 से 20 सेंटीमीटर। इसकी जो बुआई है ना, ये सबसे मुश्किल होती है। क्यों? क्योंकि एक एकड़ जमीन है और सीड मात्र 500, 400, 500 ग्राम है और सीड बहुत छोटा होता है, तो बड़ी ही बारीकी से और बड़े ही ध्यान से आपको उसे डालना होता है। तो आप अच्छे से खेत के अंदर बिजाई कर लीजिएगा। इसके बाद में आपको ना इसके अंदर कोई खाद डालना, ना इसे पानी लगाना, कुछ भी नहीं करना। बस एक बात का ध्यान रखना है, अगर बारिश बिल्कुल भी ना हो, दो चार बारिश बीच में हो गई तो ठीक है, अगर बारिश बिल्कुल भी ना हो तो आपको उस वक्त जब फ्लावरिंग स्टेज हो या तो तब खेत के अंदर पानी दे देना है, या फिर जब फलियां लग जाए तब आपको एक बार खेत के अंदर पानी दे देना है और इसे पानी की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं होती। एक बात का और ध्यान रखें, सीड जो है इसका जब हम बिजाई करते हैं तो प्रॉपर नहीं डल पाता, तो ऐसे में जब ये डेढ़ डेढ़ फीट के पौधे हो जाएंगे तब आपको एक बार इसमें से खरपतवार भी निकालनी है और उसी के साथ साथ निराई गुड़ाई के दौरान अगर एक जगह तीन चार सीड इकट्ठे गिर गए तो उन्हें वहां से पौधों को उखाड़ देना है। ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्योंकि जितना हाई डेंसिटी में करोगे उतना कम प्रोडक्शन मिलेगा, जितना लो डेंसिटी में होगा पौधा उतना ही ज्यादा प्रोडक्शन आपको देगा। इसके बाद में क्या होगा, ये पौधा कुछ बड़ा हो जाएगा तो ऊपर के हिस्से में अटैक होगा व्हाइट फ्लाई का, ब्लैक फ्लाई का, ग्रीन फ्लाई का, जितनी भी फ्रूट फ्लाई होती हैं ये कई एरिया में अटैक कर देती हैं, कई एरिया में नहीं करती। अगर अटैक कर दे तो आपको ये नहीं सोचना कि ये तो मुफ्त की फसल है, कोई स्प्रे करने की आवश्यकता नहीं, नहीं, आपको स्प्रे करनी है। साइपरमेथ्रिन की जो स्प्रे है वो एक लीटर दवाई आपको 600 से 700 रुपए के बीच में मिल जाएगी। आपको क्या करना है, 100 एम एल एक बार में 100 एम एल दवाई लेनी है और 100 लीटर पानी के अंदर मिलाकर उसे एक एकड़ के अंदर अच्छे से आपको कर देना है। जब आपको लगे कि फिर से फ्लाई का अटैक हो गया तो फिर से कर देना है। हर 15-20 दिन या महीने बाद आप कर सकते हैं अगर फ्लाई का अटैक हो तो। अगर फंगस आपके इलाके में है तो आप एक दो फंगिसाइड जरूर डाल दीजिएगा। बाकी ये फसल जो है लगभग 110 से 120 दिन की फसल है, इसमें और ज्यादा मेहनत आपको करने की आवश्यकता नहीं है। साइज बहुत जल्दी इसका लंबा हो जाता है तो जो खरपतवार है वो भी नीचे दब जाती है, वो भी नहीं बढ़ पाती, तो उसकी भी ज्यादा दिक्कत नहीं है। इसकी हार्वेस्टिंग के दौरान एक बात का जरूर ध्यान रखें, जब फली के अंदर दाना तो बन गया लेकिन अभी फली फटी नहीं है, उससे पहले आपको इसे काट लेना है, यानी थोड़ी हरी हो थोड़ी गीली हो फसल, उसी वक्त आपको इसे काट लेना है और कुछ इस प्रकार की मंडली इसकी बना देनी है। उसके बाद में ये अच्छे से सूख जाए तब आपको त्रिपाल बिछाना है और उसके ऊपर इसके पौधों को झाड़ लेना है। झाड़ोगे तो सारे के सारे जो तिल हैं वो बाहर निकल जाएंगे। तो हार्वेस्टिंग के दौरान आपको थोड़ा सा ये प्रोसेस करना पड़ेगा जिसमें थोड़ी लेबर भी आपकी लग सकती है। अब रही बात कि इनकम कितनी हो जाएगी, तो भैया सिंपल सी बात है, ये लगभग 6-7 क्विंटल प्रति एकड़ हो जाता है। हम मान के चलते हैं कि भाई 6 क्विंटल ही होता है प्रति एकड़। अगर 6 क्विंटल भी होता है, 6 को गुणा कर लीजिए एमएसपी के भाव, वैसे तो एमएसपी से 3-4 हजार ऊपर रहता है, 10-11 हजार के करीब प्रति क्विंटल का भाव रहता है। हम मान लेते हैं एमएसपी पे ही बेचना पड़ेगा, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे, वो है अठहत्तर सौ तीस रुपए। अगर इससे गुना करोगे तो लगभग छियालीस हजार नौ सौ अस्सी रुपए के आसपास ये पूरा का पूरा मामला बैठेगा। तो कमाई इसमें अच्छी है, लेकिन हाँ एक बात और ध्यान रखें, ये फसल मई और जून के महीने में आप इसकी बुआई कर सकते हैं और बहुत अच्छा प्रोडक्शन आपको ये दे देगी। होगी उस इलाके में जहां पर जमीन के अंदर पानी रुकता नहीं है। अगर जमीन के अंदर पानी रुकता है तो तिल की फसल एकदम खत्म हो जाएगी।
इसको ध्यान में रखें। ज्यादा बारिश नहीं होनी चाहिए, हल्की जमीन होनी चाहिए और किसी भी प्रकार का पानी खेत के अंदर रुकना नहीं चाहिए। फिर आपके यहां पे तिल अच्छा हो जाएगा और अच्छी आमदनी वाली फसल है। खैर दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहिए ABC india.